Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए कक्षा छः के लिए इतिहास की पाठ्यपुस्तक हमारे अतीत भाग एक से इसका अंतिम अध्याय, यानी यहाँ पर अध्याय बारहवां है आपका। यहाँ पर हम इमारतें, चित्र तथा किताबों से संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है आपका, मेहरौली का लौह स्तंभ भारतीय शिल्पकारों की कुशलता का एक अद्भुत उदाहरण है। इस स्तंभ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है यहाँ पर कौन सा कथन आपका जो है सही है। यह स्तंभ दिल्ली में लाल किले के परिसर में खड़ा हुआ है। इसका निर्माण लगभग 1500 साल पहले हुआ। इतने वर्षों बाद भी इसमें जंग नहीं लगा है। थर्ड है आपका, इस पर खुदे अभिलेख में चंद्र नामक शासक की चर्चा है। देखिए, दिल्ली में जो मेहरौली स्तंभ लगा है आपका, और ये आपके भारतीय शिल्पकारों की कुशलता का एक अद्भुत परिचायक है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात इसकी ये है कि आज तक ये स्तंभ बिल्कुल खुले में लगा हुआ है, यानी इसके ऊपर कोई छतरी वगैरह नहीं है, कोई कवर नहीं है, बिल्कुल खुले प्रांगण में लगा हुआ है और आज तक इस पर जंग नहीं लगी है। यानी कि आपको पता ही होगा कि लोहा जो होता है कुछ साल बाद हवा से प्रक्रिया करके आप जानता जानते होंगे उसको जो है, तो उसका ऑक्सीकरण होने लगता है, तो इससे क्या होता है, उस पर जंग आने लगती है। लेकिन आज तक इस लौह स्तंभ पर जंग नहीं लगी है। तो ये लौह स्तंभ जो है ये लाल किले के परिसर में नहीं है, बल्कि आपके कुतुब मीनार के परिसर में लगा है। ध्यान देने वाली बात यह है कि ये आपकी कुतुब मीनार वाले परिसर में लगा है, ना कि आपके लाल किले वाले परिसर में। और इसका निर्माण लगभग आज से पंद्रह सौ साल पहले हुआ होगा। तो यहाँ पर पहला स्टेटमेंट गलत है, यानी आधा सही है आधा गलत है। हाँ, इसमें इतने वर्षों बाद भी इसमें आज तक जंग नहीं लगी है। तीसरी बात यह है कि इस पर जो अभिलेख खुदा हुआ है उसमें चंद्र नामक किसी शासक की चर्चा है, लेकिन हालांकि क्लियर नहीं हो पाया है कौन है चंद्रगुप्त प्रथम की बात हो रही है, चंद्रगुप्त द्वितीय की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, लेकिन ये माना जाता है कि संभवतः ये किसी गुप्त शासक से संबंधित है। तो यहाँ तीसरा वाला कथन यहाँ पर सही है। यहाँ पर दूसरा और तीसरा कथन सही है, तो आंसर है आपका बी, केवल दो और तीन। क्वेश्चन नंबर सेकंड है अब आपका, स्तूपों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपका जो है सही नहीं है। यानी स्तूपों के बारे में जो यहाँ पर आपके स्टेटमेंट दिए हुए हैं आपके, तो इनमें से छांटना है कौन सा स्टेटमेंट गलत है। स्तूप का शाब्दिक अर्थ है टीला होता है। स्तूप आकार में कभी गोल, लंबे या तो कभी बड़े या छोटे होते हैं। सभी स्तूपों में बुद्ध या उनके अनुयायियों के शरीर के अवशेष अथवा उनके द्वारा प्रयुक्त कोई चीज एक डिब्बे में रखे जाते थे और इसे हम धातु मंजूषा कहते थे। स्तूपों के चारों ओर परिक्रमा हेतु बना वृत्ताकार पथ प्रदक्षिणा पथ कहलाता है। प्रदक्षिणा पथ को रेलिंग से घेर दिया जाता था, जिसे तोरण कहा जाता है, तोरण कहते हैं।
तो सबसे पहली बात है स्तूप। देखिए, स्तूप का मतलब होता है, शाब्दिक अर्थ यही होता है टीला, ठीक है। तो और स्तूप जो होते हैं कभी एक जैसे नहीं होते हैं, यानी जरूरी नहीं है गोल हो, कभी कभी लंबे भी पाए गए हैं, कुछ बड़े हैं कुछ छोटे हैं। तो यहाँ पहला वाला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। लेकिन इन सब में एक समानता हमें देखने को मिलती है। इनमें समानता क्या है कि प्रायः सभी स्तूपों के भीतर एक छोटा सा डिब्बा रखा जाता है और इन डिब्बों में बुद्ध या उनके अनुयायियों के शरीर के अवशेष, जैसे दांत हुआ, हड्डी हुई, राख हुई, या इनके द्वारा प्रयुक्त कोई सामान, जैसे मान लीजिए कोई सामान यूज करते हैं, दातून वगैरह है या फिर कोई उनका प्रिय वस्तु है, वो एक डिब्बे में पैक करके रख दिए जाते हैं। तो इसे हम धातु मंजूषा कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो पहला वाला बी वाला कथन सही है। प्रारंभिक स्तूप जो होते थे धातु मंजूषा के ऊपर रखा मिट्टी का एक टीला होता था, बाद में इसको टीले को ईंटों से ढक दिया जाता था। लेकिन फिर परवर्ती कालों में, यानी कि अशोक के बाद के कालों में जो स्तूप हुए होते थे फिर वो पत्थरों से ढके जाने लगे। नहीं, अशोक के टाइम तक हमें ये देखने को मिलता है कि स्तूप जो होते थे ईंटों से बनाए जाते थे, लेकिन अशोक के बाद हम ये देखते हैं कि स्तूपों का निर्माण अब क्या है, पत्थरों से किया जाने लगा है, या पुराने स्तूप जो बने हुए थे उनको पत्थरों से ढका गया है। तो यहाँ पर हमें ये देखने को मिलता है। तो यहाँ बी वाला स्टेटमेंट भी सही है। सी है, स्तूप के चारों ओर परिक्रमा हेतु बना वृत्ताकार पथ प्रदक्षिणा पथ कहलाता है। देखिए, स्तूप के जो चारों ओर जो हिस्सा होता है, इसके चारों ओर घूम कर परिक्रमा की जाती है, उस वृत्ताकार पथ को प्रदक्षिणा पथ कहते हैं। तो यहाँ सी वाला स्टेटमेंट भी सही है। और प्रदक्षिणा पथ को रेलिंग से घेर दिया जाता है, यानी रेलिंग जो आप घरों में लगाई जाती है उसी तरह की रेलिंग यहाँ लगाई जाती है, तो इसे तोरण कहते हैं। देखिए, तोरण नहीं कहते हैं बल्कि इसे वेदिका कहते हैं। इसको तोरण तोरण नहीं कहते हैं बल्कि इसे वेदिका कहते हैं। हाँ, आपकी जो रेलिंग होती है, रेलिंग के भीतर आपके तोरण बने होते हैं, प्रवेश द्वार बने होते हैं, यानी आपकी जो वेदिका होती है, वेदिका के भीतर कई सारे तोरण हो सकते हैं, यानी कई सारे प्रवेश द्वार हो सकते हैं। यानी कि वेदिका में प्रवेश द्वार बने होते हैं और रेलिंग और तोरण प्राय जो है आपके मूर्तिकला की एक सुंदर कलाकृतियों से सजे होते हैं। ये हमें आपके सांची के स्तूप में देखने को मिलता है। तो यहाँ पर डी वाला स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि प्रदक्षिणा पथ को हम जो रेलिंग है उसको हम तोरण नहीं कहते हैं बल्कि वेदिका कहते हैं। तोरण का मतलब होता है प्रवेश द्वार। तो यहाँ डी वाला स्टेटमेंट गलत है। तो यहाँ पर आपका गलत कथन पूछा गया है, तो गलत कथन होगा डी वाला, यानी सेकंड का डी ऑप्शन। तीसरा है आपका पूर्व मध्यकालीन आरंभिक हिंदू मंदिरों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है, यानी कि आपके पूर्व मध्यकालीन जो आरंभिक मंदिर हैं इनके बारे में पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है और कौन सा कथन यहाँ पर आपका गलत है, वो आपको देखना है। मंदिरों का सबसे महत्वपूर्ण भाग मंडप होता था। सेकंड, मंदिरों में गर्भगृह नाम की एक जगह होती थी, यह एक सभागार होता था जहां लोग एकत्र होते थे। थर्ड है आपका गर्भगृह के ऊपर काफी ऊंचाई तक निर्माण किया जाता था जिसे शिखर कहते हैं। देखिए, यहाँ पर अगर बात की जाए तो मंदिरों का सबसे महत्वपूर्ण भाग क्या होता है, मंडप नहीं होता है बल्कि गर्भगृह होता है। गर्भगृह का मतलब जहाँ पर आपकी मूर्तियां रखी जाती हैं, यहाँ पे मूर्तियां विराजमान होती हैं और यहीं पर आपने देखा होगा जो पुजारी होता है वो पूजा भी करता है, यानी खास करके मुख्य देवी या देवता जिसका भी मंदिर समर्पित है उसकी मूर्ति गर्भगृह में रखी जाती है और इसी स्थान पर जो पुजारी पंडित जो होते हैं वो धार्मिक अनुष्ठान करते हैं। और तो ये जो भाग होता है वो मंडप नहीं होता है बल्कि गर्भगृह होता है। तो पहला स्टेटमेंट गलत है।
सेकंड है यहाँ पे मंदिरों में गर्भगृह नाम की एक जगह होती थी जहाँ सभागार होता था, यानी लोग इकट्ठे होते थे पूजा अर्चना के लिए। देखिए ये गर्भगृह नहीं है बल्कि ये मंडप होता है। मंडप में आपकी आम पब्लिक जो है खड़ी होती है बाहर की तरफ। आप जब मंदिर कभी जाते होंगे तो आपने देखा होगा, आप लोग अंदर थोड़ी ना गर्भगृह में चले जाते हैं, गर्भगृह में नहीं जाते हैं, आप बाहर से दर्शन करते हैं। जितनी पब्लिक है वो बाहर से खड़ी होकर पूजा अर्चना करती है, उसे मंडप कहते हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। और यहीं पर आपके देखा होगा भजन कीर्तन वगैरह जो भी आपके देखने को मिलते हैं वो सब यहीं पर होते हैं। गर्भगृह के ऊपर आपने देखा होगा एक लंबा सा इस तरह से शिखर बना दिया जाता है, ठीक है। ये शिखर एकदम गर्भगृह के ऊपर होता है और इसका निर्माण काफ़ी ऊंचाई तक किया जाता है, इसे हम शिखर कहते हैं। यानी गर्भगृह के ऊपर काफ़ी ऊंचाई तक निर्माण किया जाता है जिसको हम शिखर कहते हैं। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन बिल्कुल सही है, तो आंसर है आपका सी, केवल थर्ड, यानी कि केवल यहाँ पर तीसरा कथन सही है, एक और दो कथन असत्य है, तो आंसर होगा यहाँ पर सी, यानी केवल थर्ड। चौथा प्रश्न है अब आपका, आरंभिक मंदिरों के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा युग्म यहाँ पर सही सुमिलित है, यानी आरंभिक मंदिरों के बारे में आपसे पूछा गया है कि कौन सा युग्म यहाँ पर आपको सही दिख रहा है। आप भितरगांव का आरंभिक मंदिर बताया गया है यूपी में स्थित है, महाबलीपुरम के एकाश्मिक मंदिर कर्नाटक, ऐहोल का दुर्गा मंदिर ये तमिलनाडु। देखिए अगर बात की जाए आपका भितरगांव का जो है आरंभिक मंदिर, ये कोई गुप्त शासकों के द्वारा बनाया हुआ मंदिर था और ये आपके वर्तमान में कानपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, यूपी के कानपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और पूरा ईंटों से बना हुआ मंदिर है। तो आरंभिक इसे ईंटों का बना हुआ, पक्की ईंटों का बना हुआ मंदिर माना जाता है, यानी भारत में सबसे पहला आपकी ईंटों का बना हुआ मंदिर आपका यही भितरगांव का आरंभिक मंदिर है। तो यहाँ पर पहला स्टेटमेंट सही है, ये यूपी में पड़ता है। अगला बताया गया महाबलीपुरम के एकाश्मिक मंदिर। एकाश्मिक का मतलब क्या होता है? एकाश्मिक का मतलब क्या है कि पूरी कोई बड़ी चट्टान है और बड़ी चट्टान को हम पूरी कार्विंग करके इसको कटाई छटाई करके पूरे मंदिर का निर्माण करवाएं तो उसे एकाश्मिक कहते हैं, यानी एक चट्टान से बना हुआ मंदिर कहते हैं। यानी इसे हम अंग्रेजी में मोनोलिथ भी कहते हैं। आपने इसकी अंग्रेजी पढ़ी होगी तो इसको अंग्रेजी में मोनोलिथ भी कहते हैं, यानी पूरी एक सिंगल चट्टान से कार्व किया हुआ मंदिर होता है, इसको मोनोलिथ कहा जाता है। तो यहाँ पर ये ईंटों की तुलना में थोड़ा डिफर होता है, यानी इसका निर्माण थोड़ा डिफर होता है। यानी ईंटों का जो मंदिर बनाया जाता है तो सबसे पहले हम आधार से चलते हैं, यानी नींव से चलते हुए ऊपर की ओर बढ़ते हैं, जबकि जो इस तरह के एकाश्मिक मंदिर बनाए जाते हैं वो ऊपर से चले जाते हैं, यानी कि जो, जो चट्टान तरासी जाती है तो चट्टान ऊपर से तरा, तरासी जाती है, यानी चट्टान जो चट्टान को तराश कर मंदिर बनाए जाते हैं उनका निर्माण शिखर की ओर से होता है, ऊपर की तरफ से होते होते धरातल तक होता है। जबकि ईंटों के मंदिर क्या है, पहले आपने नींव भरी, नींव के ऊपर फिर आपने दीवारें बनाई, दीवारों के बाद धीरे धीरे करके निर्माण करते हैं। जबकि चट्टानों वाले मंदिर जो बनते हैं वो ऊपर की तरफ से बनाते बनाते नीचे तक हम आते हैं। तो ये खास बात है। तो महाबलीपुरम में आपके खास करके कई सारे एकाश्मिक मंदिर हैं, यानी एक चट्टान से बने हुए मंदिर हैं। और महाबलीपुरम आपका कर्नाटक में नहीं पड़ता है बल्कि आपके तमिलनाडु में पड़ता है, यानी ध्यान देने वाली बात यह है कि ये तमिलनाडु में है ना कि कर्नाटक में। तो यहाँ पर आपका सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। ऐहोल का जो दुर्गा मंदिर है ये भी कुछ इसी तरह का एकाश्मिक मंदिर है, यानी एक पत्थर को क्रेव कर, कार्व करके यहाँ पर ये बनाया हुआ मंदिर है। तो ये मंदिर जो है आपका वर्तमान में कर्नाटक में पड़ता है, ना कि आपका तमिलनाडु में। तो यहाँ पर आपका थर्ड कथन भी गलत है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि यहाँ पर बताइए कि कौन सा युग्म सुमेलित सही सुमेलित नहीं है, यानी गलत कौन सा है। यानी कि यहाँ पर सॉरी यहाँ पे सही सुमेलित कौन सा युग्म है, यहाँ पे चौथे का पहला युग्म सही सुमेलित है, तो आंसर है यहाँ पर चौथे का ए, यानी केवल एक वाला कथन आपका बिल्कुल सही सुमेलित है। पांचवा प्रश्न है आपका, यहाँ पर कथन दिया है, कारण दिया है, और कथन कारण के आधार पर आपको व्याख्या जो दी है उससे यहाँ पर आपको देखना है क्या वो उसको जो है सही बैठ रहा है उस व्याख्या पर नहीं या नहीं बैठ रहा है। कथन में कहा गया है कि स्तूपों तथा मंदिरों का निर्माण आमतौर पर राजा या रानी ही करवाते थे। इन स्तूपों या मंदिरों में आने वाले भक्त जो उपहार अपने साथ लाते थे उनसे इमारत की सजावट की जाती थी। ये तो कथन दिया हुआ है। कारण बताया हुआ है, हाथी दांत का काम करने वाले श्रमिकों के संघ ने सांची के एक अलंकृत प्रवेश द्वार, जिसको तोरण कहते हैं, इसको बनाने का खर्च दिया था। ठीक है, आमतौर पर यह देखा जाता है प्राचीन कालीन मंदिर हो या स्तूप हो, उनका निर्माण करवाना किसी आम आदमी के बस की बात नहीं थी। आप समझ सकते हैं कि भाई चट्टानों को काट कर मंदिर बनाना कोई एक दिन में थोड़ा ही ना होता होगा काम, इस सालों में काम चलते होंगे, दसियों साल बीसियों साल काम चलते होंगे, तो आम आदमी थोड़ी बना लेगा इन्हें। इनका ऑब्वियसली बात है यहाँ पर निर्माण बड़े बड़े लोग करवाते थे, नहीं खास करके राजा रानी करवाते थे। लेकिन फिर भी यहाँ पर जो उनके भक्त होते हैं, ये संप्रदाय से का बना हुआ मंदिर है, उसके भक्त जो होते हैं वो भी अपनी श्रद्धा से यहाँ पे कुछ ना कुछ अर्पित कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसी क्रम में बताया गया है कि मान लीजिए जो उनके भक्त कोई उपहार लाते थे तो वो इनकी सजावट की सामग्री में ऐड कर दिए जाते थे। तो यहाँ कथन तो बिल्कुल सही है। कारण का यहाँ एक एग्जाम्पल दिया गया है कि हमें एक ऐसा एग्जाम्पल देखने को मिलता है खास करके सांची के स्तूप के बारे में कि सांची के स्तूप का एक प्रवेश द्वार है, तोरण है, इसको बनाने का खर्चा हाथी दांत का काम करने वाले श्रमिकों के संघ ने दिया था। तो कारण यहाँ पर बताया गया है, आपकी किताब में बताया गया है। तो यहाँ पर ए और आर दोनों कथन सही हैं और आर ए का यहाँ पर सही स्पष्टीकरण है, यानी पांचवें का आंसर होगा यहाँ पर ए। छठवां आपका कथन है, अजंता की गुफाओं में की गई चित्रकारी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है, यानी गलत कथन कौन सा है। गुफाओं के अंदर अंधेरा होने की वजह से अधिकांश चित्र मशालों की रोशनी में बनाए गए थे। सेकंड, इन चित्रों के रंग 1500 साल बाद भी चमकदार हैं। ये रंग पौधों तथा खनिजों से बनाए गए थे। थर्ड है, इन महान कृतियों को बनाने वाले कलाकारों के नाम इन चित्रों के कोनों में वर्णित हैं। देखिए यहाँ पर आपने देखा होगा जो अजंता की जो गुफाएं हैं, अजंता की तमाम गुफाओं में भित्ति चित्र आपको देखने को मिलते हैं, यानी कि अंदर उनके अंदर जो मूर्तियां तो बनाई गई हैं चट्टानों को तराश कर, साथ साथ चित्र भी देखने को मिलते हैं। उनकी वॉल पर वॉल पेंटिंग भी की गई है। तो ये वहाँ पर रोशनी वगैरह तो उस समय होती नहीं थी, तो ये ज़्यादातर चित्र जो बनाए गए थे वो मशालों की रोशनी में बनाए गए थे। तो पहला कथन यहाँ बिल्कुल सही है। आज से 1500 साल पहले ये चित्र बनाए गए हैं, लेकिन आज भी ये चमकदार हैं। खास करके इनको बनाने में जितने प्राकृतिक रंग होते हैं, प्राकृतिक संसाधन होते हैं, उनका इस्तेमाल किया गया है। तो सेकंड कथन भी सही है।
तीसरा कथन बताया गया है कि इन चित्रों को बनाने वाले जो भी कलाकार हैं तो उन्होंने अपने नाम यहाँ पे लिख दिए हैं। देखिए तीसरा कथन असत्य है। इनको बनाने वाले जो कलाकार हैं वो अज्ञात हैं, यानी उनके बारे में कोई जानकारी नहीं लगी है, किसने बनाए हैं, क्यों बनाए हैं, क्या पर्पज था, क्या किसी के कहने पे बनाए हैं या अपने मन से बनाए हैं, ये कोई पता नहीं चला है। बस चित्र हमें बने हुए मिले हैं, किसी का यहाँ पर जिक्र नहीं है, किसी एक पर्टिकुलर किसी एक आदमी ने बनाए हो या समूह ने मिलकर बनाए हो, ऐसा कोई जिक्र हमें देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पर तीसरा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। यहाँ पे पूछा गया है कौन सा कथन सही नहीं है, तो छठवें का सी वाला कथन सही नहीं है, तो आंसर है आपका डी, सॉरी सी, केवल थर्ड। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, सातवां आपका प्रश्न है और यहाँ पर आपको बताना है इसके बारे में, सातवें प्रश्न के बारे में। यहाँ पर आपके एक तरफ कुछ किताबें दी हुई हैं और ये किताबों का यहाँ पे मैच करना है। काव्य दिए हुए हैं और इनके रचनाकार बताए गए हैं, यानी कौन सा काव्य किससे संबंधित है ये आपको यहाँ पे बताना है। सूची वन यानी काव्य और रचनाकार। शिल्पाद्यकारम यानी शिल्पाद्यकारम की रचना यहाँ पर किसने की है? शिल्पाद्यकारम की रचना जो थी यहाँ पर इलांगो नाम के एक कवि ने की है, यानी इनके रचनाकार जो है इलांगो है। और शिल्पाद्यकारम एक प्रसिद्ध तमिल महाकाव्य है, इसकी रचना लगभग 1800 साल पहले इलांगो के द्वारा की गई थी। इसमें जो है कोवलन नामक एक व्यापारी की कहानी है जो कि पुहार में रहता था, ठीक है। तो यहाँ पर कोवलन और इसकी जो एक प्रेमिका थी तो इसकी कहानी है, इसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। कोवलन की प्रेम, कोवलन और नर्तकी माधवी की प्रेम कहानी है और बताया है कैसे इसकी पत्नी से छोड़कर कन्नगी नाम की पत्नी है वो इसे कैसे छोड़ देती है, वो कहानी यहाँ पर बताई गई है। अगली आपकी यहाँ पर है मृण मेखलई, यानी मण मेखलई या फिर कहीं कहीं मृण मेखलई पढ़ते होंगे आप, ऐसे नाम इसका मण मेखलई है। तो मण मेखलई नामक महाकाव्य जो है ये तमिल का एक व्यापारी है, ठीक है, यानी कि ये तमिल के एक व्यापारी का ही संगठन, तमिल का एक व्यापारी है, इसका, इसके बारे में जिक्र किया गया है। और इसको लिखने वाले व्यक्ति हैं शीतले सत्तनार, यानी इसको यहाँ पर लिखने वाले व्यक्ति हैं शीतले सत्तनार। इसकी रचना करीब 1400 साल पहले हुई है, इसकी रचना 1400 साल पहले करीब की गई है। इसमें कोवलन और माधवी की बेटी की यहाँ पर प्रेम कहानी है। तो यहाँ पर बी का ऑप्शन है आपका सेकंड वाला। अगला है यहाँ पर मेघदूतम। देखिए मेघदूतम के बारे में तो आप जानते होंगे, तो ये महाकाव्य है, गीत काव्य है, तो ये कालिदास के द्वारा रचित है। मेघदूतम की रचना जो की है वो कालिदास ने की है। तो यहाँ पर मेघदूत की रचना कौन है? कालिदास ने की है। वहीं रामायण के बारे में आप जानते होंगे, रामायण की रचना यहाँ पर आपके वाल्मीकि जी ने की है। तो यहाँ पर आपका सातवें का आंसर होगा यहाँ पर बी वाला, यानी कि ए का चौथा, बी का दूसरा, सी का तीसरा और डी का पहला। तो आंसर है यहाँ पर सातवें का बी। आठवां प्रश्न है अब आपका, पुराणों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर यहाँ पे बताना है, विचार करना है, बताना है कौन सा कथन इनमें से स्टेटमेंट जो दिए हुए हैं इनमें से सही नहीं है, गलत कौन सा है, ये आपको यहाँ पे बताना है। पुराण का शाब्दिक अर्थ है प्राचीन। पुराणों में विष्णु, शिव, दुर्गा या पार्वती जैसे देवी देवताओं से जुड़ी कहानियां हैं।
अगला है यहाँ पर, पुराणों का पाठ पुजारी मंदिरों में किया करते थे। थर्ड है आपका, स्त्रियां तथा शूद्र जिन्हें वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी वे पुराणों को भी नहीं सुन सकते थे। अगला है, इनमें पूजा विधियों के साथ साथ संसार की सृष्टि तथा राजाओं के बारे में भी कहानियां मिलती हैं। अगला है, अधिकतर पुराण सरल संस्कृत श्लोक में लिखे गए हैं जिससे सब उन्हें सुन और समझ सकें। देखिए, आपके जो महाकाव्य के अलावा यहाँ पर इस काल में कुछ हिंदू धर्म से जुड़े हुए पुराण भी लिखे हुए हैं। पुराण का मतलब होता है शाब्दिक अर्थ हुआ प्राचीन। तो पुराणों में आपके विष्णु, शिव, दुर्गा या पार्वती अन्य देवी देवताओं से संबंधित जो कहानियां हैं वो यहाँ पर वर्णित हैं। देखिए, कुछ पुराण हमें ऐसे भी देखने को मिलते हैं कि यहाँ पर इसमें इन देवी देवताओं की पूजा की विधियाँ बताई गई हैं। साथ ही साथ कुछ आपके और भी लोग हुए हैं, राजा महाराजा हुए हैं, उन राजा महाराजाओं की कहानियाँ भी यहाँ पर वर्णित की गई हैं। तो यहाँ पर आपका डी वाला स्टेटमेंट भी सही है। देखिए, पुराणों की रचना करने का उद्देश्य ये था कि इसमें सरल संस्कृत का प्रयोग किया गया था। सरल संस्कृत का मतलब क्या है कि वेदों की तुलना में इसकी संस्कृत जो है बहुत ज़्यादा जटिल नहीं है। उद्देश्य यही था कि आसानी से इसे लोग पढ़ सकें, सुन सकें, समझ सकें। तो यहाँ पर ई वाला कथन भी सही है। पुराणों का पाठ खास करके यहाँ पर जो मन पुजारी हैं ये मंदिरों में किया करते थे, जिसे लोग सुनने आते थे, तो बी कथन भी यहाँ पर सही है। स्त्रियां और शूद्र, देखिए स्त्रियां शूद्र जिन्हें वेद पढ़ने की अनुमति नहीं दी गई थी आपके इस काल में, वो लोग पुराणों को यहाँ पे सुन सकते थे। यहाँ पे लिखा हुआ है नहीं सुन सकते, नहीं, ये लोग पुराणों को सुन सकते थे। यानी कि जो लोग वेद वगैरह की अनुमति जिन्हें नहीं दी गई थी सुनने की, वो हालांकि वो पुराण सुन सकते थे। तो यहाँ पर सी वाला कथन असत्य है, क्योंकि सी वाले कथन यहाँ पर लिखा हुआ गलत लिखा हुआ है, क्योंकि वे पुराणों को नहीं सुन सकते थे, नहीं वो सुन सकते थे। तो यहाँ आठवें का आंसर होगा सी वाला। नवा कथन है आपका, सॉरी क्वेश्चन है आपका, व्यासकृत महाभा-, महाभारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है, यानी व्यासकृत जो महाभारत है इसके बारे में बताना है कौन सा कथन यहाँ पर गलत है। यह महाकाव्य आज से लगभग 1500 साल पहले लिखा गया है। महाभारत कौरवों और पांडवों के बीच युद्ध की कहानी है। इस युद्ध का उद्देश्य पुरुवंश की राजधानी हस्तिनापुर की गद्दी प्राप्त करना था। महाभारत में ही भगवत गीता भी है। देखिए यहाँ पर आप अगर इतिहास में जाएंगे, वैसे आपने ये तो पढ़ा होगा कि महाभारत की कहानी आज से लगभग साढ़े पाँच हज़ार साल पुरानी कहानी है, लेकिन वास्तविकता इसकी ये है कि जो आपका महाभारत महाकाव्य है इसकी रचना 1500 साल पहले पूरी हुई पाई है। यानी ये ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, इतिहासकार बता रहे हैं। आप इतिहास के जितने भी स्रोत हैं यानी यानी सोर्सेस हैं जिनके जरिए पता लगाया कितना पुराना है, तो इस महाकाव्य की रचना आज से 1500 साल पहले की गई है। हालांकि कहानी तो साढ़े पाँच हज़ार साल पुरानी यहाँ पे दिखाई गई है, लेकिन इसकी रचना वास्तविक 1500 साल पहले महाकाव्य की हुई है। तो यहाँ पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। इसकी कहानी के बारे में सब कुछ आप जानते हैं। कौरवों पांडवों का युद्ध था और उद्देश्य क्या था कि पुरुवंश की जो राजधानी है हस्तिनापुर, इसकी गद्दी प्राप्त करना। तो यहाँ सेकंड कथन भी सही है। महाभारत का ही एक अंश आपका भगवत गीता है, यानी श्री कृष्ण के जो उपदेश हैं भगवत गीता के रूप में वो इसी में ही समाहित हैं। तो यहाँ पर तीनों ही कथन सही हैं। पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है, तो इनमें से कोई भी कथन असत्य नहीं है। तो आंसर होगा यहाँ पर नौवें का डी।
दसवां प्रश्न है आपका, आर्यभट्टियम के लेखक आर्यभट्ट निम्नलिखित में से किससे, यानी कि यहाँ पर जो आर्यभट्टियम जो लिखी गई है तो आर्यभट्टियम के लेखक जो आर्यभट्ट हैं निम्नलिखित में से किससे या किन से संबंधित नहीं है, यानी आर्यभट्टियम के लेखक जो है वो किन से यहाँ पर संबंधित नहीं है, ये आपको बताना है। ज्योतिष, खगोल, शल्य, गणित। देखिए यहाँ पर आर्यभट्टियम की रचना जो थी आपको पता ही होना चाहिए आर्यभट्ट ने की थी। तो आर्यभट्ट एक महान ज्योतिषी, महान खगोल शास्त्री यानी ग्रह नक्षत्र का अध्ययन करने वाले और एक महान गणितज्ञ थे। ये शल्य चिकित्सक नहीं थे, यानी कि सर्जन नहीं थे, ठीक है। सर्जन जो है चरक सुश्रुत सुश्रुत हुए हैं आपके आपके आर्यभट्ट जो है ये एक कोई सर्जन नहीं है। तो यहाँ पर तीसरा कथन गलत है। यहाँ पर आपका पूछा गया है कौन सा संबंधित नहीं है, तो सी वाला संबंधित नहीं है, तो आंसर होगा सी, केवल तीसरा वाला, यानी कि यहाँ पर ये शल्य चिकित्सक नहीं है, बाद बाकी ये सब सब है। यानी गणितज्ञ, खगोल शास्त्री आर्यभट्ट ने संस्कृत में जो है आर्यभट्टियम पुस्तक लिखी थी और ये एक महान ये ज्योतिषविद भी थे। इन्होंने अपनी पुस्तक में लिखा कि दिन और रात पृथ्वी के अपनी धुरी पर चक्कर काटने की वजह से बनते हैं और उन्होंने ग्रहण के बारे में भी अपनी वैज्ञानिक तर्क यहाँ पर दिए हैं। वृत्त की परिधि मापने का भी यहाँ पर इन्होंने विधि जो है ढूंढ निकाली है और ये लगभग आज भी उतनी ही सही है जितनी हम आज निकालते हैं। आज जो वर्तमान जो मैथमेटिक्स के फॉर्मूले हैं जिनके जरिए हम वृत्त की परिधि निकालते हैं, तो जो इन्होंने बताए थे फॉर्मूले बिल्कुल बिल्कुल मिलते हुए फॉर्मूले हैं। तो आप समझ सकते हैं कितने विद्वान व्यक्ति ये रहे हैं। तो यहाँ पर गलत कौन सा है, तो गलत आपका सी वाला है, तो आंसर है केवल थर्ड। ग्यारहवां प्रश्न है अब आपका, शून्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है, शून्य के बारे में पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है। पहला है, भारत के गणितज्ञों ने शून्य के लिए एक नए चिन्ह का आविष्कार किया। गिनती की यह पद्धति पहले यूरोपियों द्वारा अपनाई गई, उसके बाद पूरे अरब में फैल गई। रोम के निवासी शून्य का प्रयोग किए बगैर गिनती करते थे। देखिए अगर हम बात करें शून्य की तो आप लोग जानते हैं कि अंकों का प्रयोग पहले से भी होता था, यानी जो लोग ये ऐसा सोचते हैं कि पहले अंकों का प्रयोग नहीं होता था, गणनाएं पहले कैसे करते होंगे, तो शून्य का आविष्कार जब हमारे भारत में नहीं हुआ था उससे पहले भी लोग गणनाएं करते थे बिना शून्य की सहायता लिए। तो भारत से भारत के जो गणितज्ञ हैं इन्होंने यहाँ पर शून्य का आविष्कार किया है, तो ये पहला कथन बिल्कुल सही है। गिनती की ये पद्धति थी, यानी कि सबसे पहले ये पद्धति यूरोपियों के द्वारा नहीं अपनाई गई बल्कि अरब वालों ने, यानी अरेबियन लोग हैं, अरब वाले लोग हैं, इन्होंने अपनाई थी और अरब वालों से ये पद्धति जो है यूरोप तक पहुंची है, यानी अरब से ये पद्धति यूरोप के देशों में फैली है। आपका यहाँ पर रोम एक ऐसा देश था जो कि यहाँ पर बिना शून्य का प्रयोग किए ये लोग गिनती करते थे। तो यहाँ पर सेकंड वाला कथन असत्य है, पहला और तीसरा कथन सही है, तो आंसर है यहाँ पर ए, ग्यारहवें का ए। बारहवां प्रश्न है अब आपका, कागज के आविष्कार के संदर्भ में यहाँ पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सही है? कागज़ का आविष्कार लगभग 1900 वर्ष पूर्व चीन में लून नाम के व्यक्ति ने किया। लगभग 1400 वर्ष पूर्व यह तकनीक कोरिया तक पहुंची, इसके तुरंत बाद ही जापान तक फैल गई। लगभग 1800 वर्ष पूर्व यह बगदाद में पहुंची, फिर बगदाद से यह यूरोप, अफ्रीका और एशिया के अन्य भागों में फैली। इस उपमहाद्वीप में कागज़ की जानकारी बगदाद से आई। देखिए, कागज़ बनाने वाली जो तकनीक थी, ठीक उसी प्रकार की तकनीक थी जैसे हम रेशम बनाते हैं। तो रेशम का आविष्कार होने के बाद भी चाइना वालों ने रेशम का आविष्कार कई सालों तक छुपा के रखा अन्य देशों से, लेकिन धीरे धीरे करके ये चीज़ें आप जानते हैं, व्यापारी वगैरह या और भी जो लोग थे, घुमक्कड़ टाइप लोग थे, एक स्थान से दूसरे स्थान पर गए हैं तो अपने साथ इन सामानों को ले गए हैं और ऐसे करके ये चीज़ें एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंच गई हैं। तो कागज़ का आविष्कार आज से लगभग 1900 वर्ष पहले चीन में लून नाम के एक व्यक्ति ने किया था। तो उसने ये पौधों के रेशे, कपड़े, रस्सियाँ वगैरह, पेड़ों की छाल, इन सबको पीट पीट कर लुगदी बनाई थी, उसे पानी में भिगो दिया था और फिर उसने लुगदी को दबाकर पानी को निचोड़ा, उसे सुखाकर कागज़ बनाया। और आज भी हम कागज़ बनाने के लिए इसी विधि का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। अगर बात करें तो चाइना के पूर्व में ये तकनीक सबसे पहले कोरिया पहुंची और कोरिया से फिर बाद में जापान तक पहले पहुंची है। यानी आप समझ सकते हैं चाइना वालों ने कई सालों तक ये तकनीक छुपा के रखी है, लेकिन धीरे धीरे करके कुछ सालों बाद तो आप समझ सकते हैं यहाँ से चौदह सौ लगभग पाँच सौ साल बाद ये तकनीक कोरिया पहुँची है, उसके बाद जापान तक पहुँची है। और वहीं इसके पश्चिम की बात करें चाइना की, तो पश्चिम में इसके अठारह सौ वर्ष बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि लगभग बात मान सकते हैं कि जब आविष्कार होने के सौ साल बाद ये बगदाद में पहुंची है, बगदाद से यूरोप, अफ्रीका, एशिया तक पहुंची है और हम लोगों तक यानी भारतीय उपमहाद्वीप तक ये तकनीक हमें बगदाद से हमें देखने को मिली है। तो यहाँ पर सेकंड कथन भी सही है, तीसरा वाला कथन भी सही है, इन तीनों ही कथन यहाँ पर सही हैं। तो आंसर होगा आपका डी, यानी उपरोक्त सभी। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो आज आपका यहाँ पर क्लास सिक्स का जो एमसीक्यू वाला पोर्शन था वो कंप्लीट हो गया है और आई होप आपको जल्दी से क्लास सेवन्थ एट्थ के भी देखने को मिलेंगे। देखिए, कुछ अभ्यर्थियों ने कमेंट मुझे करके पूछा था कि सर ये सीरीज पहले कंप्लीट हो गई थी, दोबारा से क्यों आई है। देखिए, पहले मैंने जो सीरीज करवाई थी, आपको अगर जहाँ तक, अगर आप तीन साल पुराने मेरे स्टूडेंट हैं तो आपको याद होगा, चैनल की स्टार्टिंग मैंने यहीं इसी सीरीज से की थी, यानी क्लास सिक्स की सीरीज से मैंने चैनल की स्टार्टिंग की थी। तो उस समय मेरा, मेरे पास इतना सारा सामान नहीं था, ना माइक वगैरह, राइटिंग पैड वगैरह, ना ही कोई प्रोफेशनल एक्सपीरियंस था, कुछ भी नहीं था। तो उसमें कुछ मिस्टेक्स थी, यानी उस सीरीज में आपने कुछ गलतियाँ वहाँ पर आपने पकड़ी होंगी, जैसे आवाज़ वगैरह क्लियर नहीं आ रही थी और जो आप लेटर वगैरह हैं, यानी जो आप वर्ड वगैरह लिखे हुए, शब्द वगैरह लिखे हुए थे वो भी स्पष्ट चमक नहीं रहे थे। इस वजह से मैंने इसे अपडेट करते जा रहा हूँ ताकि यहाँ पर आपके जो भी दिक्कतों का सामना करना पड़ता, पड़ रहा था वो सारा सामना यहाँ पर ना करना पड़े और यहाँ पर आपको साथ के साथ मैप प्रैक्टिस भी यहाँ पर आपको हो जाए। तो मैप प्रैक्टिस भी आप देख रहे होंगे, साथ साथ में मैं करवाते जा रहा हूँ, जिससे कि आपको पता चल जा, चल सकता है कि यहाँ पर कौन सा स्थान कहाँ पर है। तो आई होप आप इसे, इसके जरिए यूपीएससी एग्जाम भी अटैम्प्ट कर पाएंगे। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।